जो लोग थोड़े में खुश रहते हैं सबसे ज़्यादा खुशी उन्हीं के पास होती है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Ashutosh और आपके अपने चैनल Stellar Farming पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो बकरी पालन से संबंधित रहने वाली है और आज हम पहुंच गए हैं मुजफ्फरपुर में। आज बकरी पालन में अगर देखा जाए तो लोग बकरी पालन में आ तो बहुत तेज़ी से रहे हैं, उनको अपेक्षित सफलता नहीं मिल पा रही है। इसका कारण एक ये है कि सही तरीके से या तो लोग जानकारी नहीं ले रहे हैं या तो जो जानकारी दे रहे हैं वो गलत तरीके से दे रहे हैं। तो आज हम सही और सटीक जानकारी लेने के लिए पहुंच गए हैं मुजफ्फरपुर में। आज हम जानेंगे कि बहुत सारे लोग कहते हैं कि ये ब्रीडर इस्तेमाल करे, वो ब्रीडर इस्तेमाल करे, कोई बर्बरी के बारे में बोलता है, कोई सिरोही के बारे में बोलता है, लेकिन किस बकरी के साथ कौन सा ब्रीडर इस्तेमाल करना है सही तरीका लोगों को नहीं पता चल पाता। तो ऐसे ही महत्वपूर्ण सवाल हम इमाम जी से करेंगे, साथ ही खिलाने की क्या व्यवस्था होनी चाहिए, कैसे हम फीडिंग कॉस्ट में कटौती करें, तमाम तरह की जानकारी अभी हम उनसे लेंगे। तो आइए दोस्तों, देर न करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। सर, हमारे चैनल पे आपका स्वागत है।
जी, आपका भी मेरे फार्म पे स्वागत है।
अभी आ रहे हैं तो देख रहे हैं पूरा चाक चौबंद सब तरफ से एकदम जो है वो पैक किए हुए हैं, कारण क्या है?
कारण है कि सर ठंड है, इसीलिए जो है उनका बाड़ा बाहर से तोप दिया गया है और अंदर से भी एक लेयर है मेरा, फुल पैक कर देते हैं हम लोग जानवर को।
हम्म। हाँ, अंदर भी देख रहा देख रहा था कि अंदर से भी वो पूरा ब्लू वाला जो है वो ये किया हुआ है अंदर से भी।
जी, कि किसी तरह से ठंड न नहीं लगे। और उसके बाद हंड्रेड बॉलों का इस्तेमाल किया गया है, दो हज़ार वाट मेरा डेली जलता है, बस जारा का ख्याल रखा गया है।
इमाम साहब, एक महत्वपूर्ण सवाल हमेशा हम देखते हैं कि जैसे बहुत सारे लोग हैं जो अभी बकरी पालन नहीं कर रहे हैं, लेकिन भविष्य में उनको वो करना चाहते हैं, तो कभी किसी के पास गए तो कोई बोल देता है कि बर्बरी का ब्रीडर इस्तेमाल करो, कोई सिरोही का, कोई तोतापरी का, और आम आदमी कंफ्यूज हो जाता है कि सबके पास जा रहे हैं, सब अलग अलग बात कर रहे हैं। तो एक सही जानकारी हमारे व्यूअर्स को दीजिए, वैसे जो अभी शुरू किए हैं या भविष्य में पालन करने की योजना है तो ब्रीडर कैसे, ब्रीडर का कैसे चयन करें?
देखिए, सबसे पहला है कि आप फार्मिंग किस लेवल का करना चाहते हैं, सबसे पहले इस पर बात करिए कि कैसे किस लेवल का करना चाहते हैं। अगर देखिए, अगर बिजनेस के तरीके से आ रहे हैं तो बिजनेस का हर चीज़ का एक असूल होता है, उसका एक नियम होता है।
जी जी।
और यूँ ही अगर पालना है, टाइम पास करना है तो फिर उसके लिए अलग बात है कि भाई टाइम पास करते रहिए। मगर कारोबार के ख्याल से खास करके बिहार सर्किल में जो आ रहे हैं तो यहाँ देखिए बड़े ब्रीडों का कस्टमर बहुत कम है और मार्केट में डिमांड भी नहीं है।
हम्म, हम्म। जी।
अब जैसे सिरोही हुआ, गुजरी हुआ, सब टॉप क्वालिटी है, हाई ब्रीड है। अगर हम उतना ब्रीड हाई तैयार कर लेंगे तो फिर हम बेच नहीं पाएंगे। सबसे बड़ा यहाँ पर मा, मा, मामला आ जाएगा।
जी जी।
तो अब बरबरी चूँकि जो है ब्लैक बंगाल की तरह है, मगर इसका कुछ गुण उससे बहुत ज़्यादा है। गुण का मतलब बच्चा देने का क्षमता दो ही है, साल में चार बार मतलब दो बार बच्चा देगी, चार बच्चा हाथ लगेगा। एक खूबसूरत होती है और इसका वज़न गेन अच्छा होता है। अब मान लीजिए इसमें नब्बे निन्यानवे परसेंट गुण अच्छाई का है। अब उसमें हम बड़ा ब्रीडर लिया है खरीद करके, सिरोही, अजमेरी, और उसके बाद इसको क्रॉस करा रहे हैं। तो ये क्रॉस का ठेका हम काहे के लिए लेंगे? जब शुद्ध नस्ल की बकरी है और शुद्ध ब्रीडर हमको मिल ही रहा है तो हम क्या ज़रूरत है हमको दूसरा तीसरा ब्रीडर लाने का? देखिए, असल में ब्रीडर का ख्याल गलत लोग के पास कैसे आ जाता है, जैसे गांव देहात में ब्लैक बंगाल पाला जाता है, कोई आदमी सिरोही हुआ या अजमेरी हुआ उसका बड़ा ब्रीड लेकर के चलाया, अब उसको जो है उसको कमाना है ब्रीडिंग करा के, तो एक हवा फैलाया कि इसका बच्चा बड़ा होता है, ये अच्छा क्वालिटी में होता है, तो लोग जो है मिसअंडरस्टैंडिंग से जा कर के तीन सौ पाँच सौ जो भी गाभिन करने का लेता है वो ले लेता है।
जी। हम्म, हम्म,
तो जब आप फार्मिंग करेंगे तो आप उसका शुद्ध नस्ल रखिए।
हम्म,
और जब इसका बड़े ब्रीडर का होता है कि जेनेरिक गुण उसका एक ही बच्चे का होता है, तो मान लीजिए कि बाप का अगर नब्बे परसेंट गुण पकड़ रहा है तो आने वाले टाइम में जब वो उसका बच्चा जब मैच्योर्ड बनेगा तो फिर तो बाप का नब्बे परसेंट गुण आ जाएगा, तो इसका मतलब आगे चल के वो भी एक ही बच्चा देगी।
हम्म, हम्म, बिल्कुल।
तो ये सब बात को समझना पड़ेगा, चूँकि देखिए गुमराही बहुत है, आ, सच बोलने वाले को गाली ही बका जाता है, ये माने इस ज़माने की दस्तूर है। तो आप जो है जो ब्रीड से करिए, हम ही नहीं कर रहे हैं कि सब ब्रीड में बरबरी ही अच्छा नहीं, आपको जो अच्छा लगे, हमको अच्छा लगा, मार्केट इसका है इसलिए हम बरबरी किए।
जी।
सिरोही अजमेरी है मगर वो सब शौकिया के लिए कि एक दो गो आदमी पाल लेता है, इस वजह से वो भी जानवर मेरे पास मिलेगा, मगर वो बिहार सर्किल में उसका फार्मिंग बहुत मुश्किल है, नहीं मिलेगा आपको कहीं।
इमाम साहब, लगभग तीन साल आपको बकरी पालन में हो गए, अनुभव काफ़ी है आपके पास। तो एक चीज़ ये बताइए कि जैसे बकरी पालन में लोग बहुत तेज़ी से आ रहे हैं, लेकिन उस अनुपात में लोग सफल नहीं हो पा रहे हैं। कल मेरे पास फ़ोन आया था नवादा ज़िले से, अभी पाँच छः महीने पहले वो किए, अभी वो कह रहे हैं कि अब हम बक- बकरी बेचना चाहते हैं, हमारी हेल्प कीजिए। तो आखिर कारण कहाँ आ रहा है ऐसा कि क्यों लोग असफल हो रहे हैं?
देखिए, असफल होने का कारण एक है कि ट्रेनिंग के दौरान जो एक इन्वायरमेंट पैदा किया जाता है और एक मतलब क्राइटेरिया क्रिएट किया जाता है कि वो ही यही मतलब बिहार के चैम्पियन है, यही ट्रेनिंग दे सकते हैं।
हम्म,
देखिए, हर आदमी इल्म अपना बांटता है, कोई ये नहीं कर सकता है कि मुकम्मल इल्म मेरे पास है, हर आदमी आधे ही अधूरा सीखता है। तो आप ट्रेनिंग लिए तो ट्रेनिंग में सबसे पहला असूल होना चाहिए कि बकरी को खाना हम कैसे सस्ता खिलाएं, सबसे बड़ा मुद्दा है। ठीक है, बीमारी है वो तो इलाज होएगा ही, मगर सबसे है कि जो दो टाइम बकरी भर दिन खाती रहती है तो उसका फीडिंग सस्ता करने के बारे में अगर आपने नहीं सीखा तो बकरी फार्म आपसे नहीं चलेगा। अब जैसे हम अपना फीडिंग सस्ता कैसे करते हैं, हमने जामुन का पेड़ ख़रीदा आ, एक बहुत बड़ा वृक्ष है मतलब जामुन का, उसको हमने पाँच सौ रुपये में ख़रीदा।
अच्छा। हम्म,
अगर उसको डेली अगर हम खिलाएं सौ बकरी को तो दस दिन चलता है। अब अब बताइए पाँच सौ रुपये में हम दस दिन सौ बकरी को खिलाएं तो मेरा कॉस्ट कितना आया? दो से तीन रुपये, दो से तीन रुपये।
बहुत कम, बहुत कम।
अब बोलिएगा कि कहाँ मिलता है, तो भाई अगर आप नवादा में हैं या इलाहाबाद में हैं या बनारस में हैं तो वहाँ खोजिए। हम तो खोज के ले लिए। अब बोले हैं कि यहाँ आके आपको हम दिला दे रहे हैं पाँच सौ में, तो आप यहाँ से हाजीपुर ले जाइएगा, ज़्यादा खर्चा।
ज़्यादा खर्च बढ़ जाएगा ले जाने में।
तो ऐसा नहीं है, आपको तो जामुन का पेड़ है, पीपल का पेड़ है, बरगद का पेड़ है, कटहल का पेड़ है, यानी कोई भी चीज़ आपको सस्ता जुगाड़ करना है।
हम्म,
और दाना है जैसे गेहूं है, इसका सीजन में स्टॉक करिए। क्योंकि बकरी फार्म में अगर ऊंचा सोच के आ रहे हैं तो पॉकेट में थोड़ा पैसा होना चाहिए, इसलिए कि हर बिजनेस बिना पैसा से स्टार्ट नहीं किया जा सकता है।
बिल्कुल। हम्म,
तो बिजनेस खाने पीने के लिए अगर दस बकरी से भी स्टार्ट आप कर रहे हैं तो कम से कम पचास हज़ार रुपये आप रखिए खाने के लिए, और अपना पोषण करने के लिए भी, क्योंकि एक साल तक ये रिकवरी नहीं करेगी।
हम्म, हम्म,
अगर इतना आप मतलब अगर सिर्फ हवा में आ गए कि बकरी फार्म मान लीजिए मेरा ही इतना अच्छा लग रहा है, मगर इसके पीछे मेहनत किया गया है, यहाँ तक पहुँचने के लिए अढ़ाई तीन साल लगा है, और उसके बाद तब आज डेढ़ सौ दो सौ जानवर नज़र आ रहा है।
बिल्कुल। हम्म,
तो इत, इतना मुकाम पर चढ़ने के लिए आपको भी जी तोड़ मेहनत करना पड़ेगा और सब समझना पड़ेगा कि कौन सा चीज़ हम कब खरीदें, कैसे बकरी का हम खाना सस्ता करें। हम तो सस्ता कर दिए में सात से आठ रुपये में हम खिलाते हैं। अब बोलिए कैसे खिलाते हैं, यूट्यूब पर लोग झूठ बोल रहा है, तो झूठ लिख देने से, टाइप कर देने से नहीं होगा। अगर हम इसी तरह बकवास करते रहते तो हम अढ़ाई साल से नहीं टिके रहते यहाँ पर।
बिल्कुल।
अब मेरी एक वो भी बकरी आपको ऑन एवरेज पैंतीस किलो से कम नहीं है, तो इसको तो आपके आने से पहले हम इसमें पंप थोड़ी मार दिए हैं, हवा थोड़ी भर दिए हैं, तो आखिर खिलाइए करके नहीं इसका वजन हुआ।
बिल्कुल सही।
तो अगर मान लीजिए कि सब हम खिला देंगे महंगा, तो फिर हम बेच कैसे पाएंगे? तो आप ये ट्रेनिंग लीजिए, हम ही नहीं कहते हैं कि ट्रेनिंग खिलाफ है, किन्हीं से लीजिए, जहां आपका दिल चाहे वहां से लीजिए, मगर फोकस करिए कि हम इसका फीडिंग कैसे सस्ता कराएं। अगर फीडिंग आपसे सस्ता नहीं हो पा रहा है तो आप इस लाइन में मत आइए, नहीं तो आप आपका एक गलती दस गो आदमी को गुमराह कर सकता है।
अभी आप खिलाने की व्यवस्था के बारे में बताएं तो कैसा Feed Management कैसा होना चाहिए? जो मान लीजिए कि अगर कोई अभी दस बकरी या बीस बकरी से शुरू करता है तो उनको कैसा बैकअप कैसा लेके चलना चाहिए?
देखिए अगर दस बकरी का आप बैकअप लेके चल, मैंने स्टार्टिंग कर रहे हैं दस बकरी से, तो बकरी जो है सूखा चारा ऑन एवरेज सुबह से शाम में एक के जी खाती है। तो अभी मान लीजिए अभी गेहूं का भूसा खरीदिएगा, कहीं नौ रुपये है, कहीं दस रुपये है, कहीं ग्यारह रुपये है, मगर एक मान के चलिए दस रुपये आपको मिलेगा बिहार सर्किल में। और यही जब सीजन में आप खरीदिएगा तो दो से अढ़ाई रुपये किलो पड़ेगा।
पड़ेगा।
तो अब सोचिए कि अगर एक किलो बकरी अगर खाती है तो अभी तो आपका दस रुपये का खा जाएगी, और सीजन में खरीदे रहते तो अढ़ाई रुपये का खाती, साढ़े सात रुपये का रोज़ का बचत है।
साढ़े सात रुपये का अंतर।
अगर यही रोज़ को आप तीस दिन में गुना कर लीजिए, तीस दिन में साल भर गुना कर दीजिए, तो आपका दो गुना से तीन गुना पैसा खर्चा हो जाएगा।
बिल्कुल।
तभी तो आप यूट्यूब पर हल्ला कीजिएगा कि भाई दस रुपये में कैसे खिला दे रहे हैं, कैसे खिला दे रहे हैं। भाई तो हम स्टॉक किए थे, स्टॉक किए में आप सीजन में स्टॉक कहीं भी कर सकते हैं, भूसा का, मकई का कहीं भी स्टॉक हो जाएगा।
जी।
और क्या है, कोई काजू किशमिश का थोड़ी स्टॉक करना है कि हाँ भैया काजू खिलाना है, किशमिश खिलाना है, ऐसा नहीं है।
आप फीडिंग खाली सस्ता करिए।
जी। अब बात करते हैं कि जैसे अगर कोई नए बकरी पालक हैं, करने की योजना है उनकी, तो दस बकरी के लिए कितना ज़मीन उनको चाहिए?
<clears throat> देखिए, दस बकरी के लिए हमारा है कि नए जो भाई दिमाग चला रहे हैं कि इस लाइन में आ रहे हैं तो देखिए कि आपके घर में पुराना उराना रूम है, चूँकि गांव देहात में अधिकतर जो है घर इधर रहता है, रूम दो चार गो पुराना रहता है, तो उसी पुराने उराने रूम को संभाल लीजिए और संभाल करके जो है उसमें दस गो बकरी डाल दीजिए। आप ये ना कहिए कि मान लीजिए अभी शेड इतना खूबसूरत लग रहा है हम ऐसे ही बना लें, तो ऐसे बनाइएगा तो फिर डूब जाइएगा, तो आपका शेड में पैसा खर्चा हो जाएगा।
ऐसा ही बनाएंगे। हम्म हम्म हम्म।
बकरी किनने के टाइम आपके पास चार गो बकरी का पैसा बचा, तो उससे बढ़िया है जो पुराना रूम वूम है उसको संभाल लीजिए, अच्छे से उसको थोड़ा रिपेयर कर लीजिए और उसके बाद बकरी को दस गो पाँच गो जो आपको सुविधा हो, मगर इतना कम भी नहीं रखिए कि आपको फिर फ़ायदा समझ में नहीं आए। अगर क्वांटिटी कम कर दीजिएगा आप तो फिर आप अब सोचिएगा कि दस गो हम ले आए तो मुर्गी नहीं ना है कि रोज़ अंडा देगी, छः महीना में दो ही बार इसका अंडा है यानी बच्चा देगी, तो उसी रेशियो से बढ़ता है।
बचाएगा बिल्कुल,
तो कम से कम इतना कम से भी आप स्टार्ट ना करिए कि आपको फ़ायदा ही समझ में नहीं आए। तो ऐसे तो हम तक बहुत कम बताते हैं दस, मगर अगर अच्छा प्रॉफिट लेना है तो बीस बकरी से स्टार्ट करना होगा, तभी आपको जो है एक साल के बाद पता चलेगा कि हम क्या लिए, नहीं तो सब लिपा पोती हो जाएगा।
तभी कुछ पता चलेगा,
लेबर रखिएगा, स्टाफ रखिएगा, मान लीजिए आपके पास ज़मीन नहीं, रेंट पर लीजिएगा, बिजली बिल है, बहुत सारा फजूल खर्ची है, तो वो आपको दस बकरी जाके मुंह मिला देगा। अगर वो मुंह नहीं मिलाएगा तो मुनाफा तो आएगा ही, मगर भाई उसके पीछे अपना वक्त भी तो जा रहा है, पता नहीं चल पाएगा।
पता नहीं चल पाएगा। अगर कोई मान लीजिए बकरी पालन करता है, ठीक है, तो बच्चे से शुरुआत करे या मैच्योर गोट से शुरू शुरू करे?
देखिए, बच्चों का ख्याल लोग को इसलिए आता है कि सोचता है कि बारह हज़ार या दस हज़ार या नौ हज़ार में बकरी मिलती है, उससे बढ़िया है, हाँ उससे बढ़िया है कि तीन चार हज़ार में हमको बच्चा हो जाएगा और हम पोस लेंगे।
कम वजन का रहेगा।
तो एक बात आप मतलब जो यूट्यूब पर देख रहे हैं वो भी समझ लें, बच्चे ही में ज़्यादा खतरा होता है, क्योंकि उस उसने मौसम नहीं देखा है, न जाड़ा देखा है, न गर्मी देखा है, न बरसात देखा है। अभी मान लीजिए चार महीने का आप लेके जा रहे हैं तो कोई मौसम में नहीं देखा, तो हर मौसम में वो बिगड़ेगा, हर मौसम उसके लिए एक नया है। तो वो मतलब आप तो एक नए हैं, उसमें भी आप बच्चे को डाल लिए, तो यही सब फार्म फ्लॉप कर जाता है। आप एडल्ट से स्टार्ट करिए, यानी दो साल ढाई साल की बकरी से स्टार्ट करिएगा तो वो दो हर मौसम को दो बार वो देख चुकी रहती है, तो उसमें खतरा बहुत कम होता है, उसमें मरने की तादाद जो है वो कम है। आखिर जी उसको सब इंजेक्शन पड़ चुका है, शेड्यूल मेंटेन हुआ उसका हुआ है, तब ना अढ़ाई साल तक जिंदा थी।
बिल्कुल।
ऐसा तो नहीं है कि एक बाइक अढ़ाई साल की हो गई, तो वो पूरा शेड्यूल मेंटेन, तो बड़ी बकरी से स्टार्ट करिए। और रहा सवाल कि एक गाभिन का बहुत होड़ मचा हुआ है, लोग झूठ सच कह करके गाभिन थमा दे रहा है, हैं?
अब रहता नहीं है, रहता नहीं
और रहता नहीं है, मगर इसमें जो बेच रहा है उसके साथ भी मजबूरी है। कहा भाई कि गाभिन हमको चाहिए, तो आप हमसे कोई मुआहदा किए थे कि हाँ भाई हम छः महीना के बाद आपके पास आएंगे, आप गाभिन करके दीजिएगा, ऐसा तो कोई मुआहदा था नहीं। तो लोग को बहुत सारा झूठ बोलना पड़ता है, मगर हम झूठ कह के हम खुद नहीं देते हैं, बिके ना बिके अल्लाह रोजी का मालिक है।
जी बिल्कुल।
हाँ, तो सच कह के देते हैं। हाँ, तो उसमें है कि आप गाभिन अगर लीजिए भी, अगर मेरे यहाँ से भी लेते हैं तो तीन महीना से ऊपर का मत खरीदिए। इसलिए कि मान लीजिए यूट्यूब कोई देख रहा है तो कोई 400 किलोमीटर से भी आ सकता है, कोई 200 किलोमीटर से भी आ सकता है।
बिल्कुल।
तो उसमें होता है कि बच्चा हर ट्रांसपोर्टेशन में अमूमन बच्चा फेंक ही देती है, और जब फेंक देती है तो बकरी समझिए बिगड़ गई।
ट्रांसपोर्टेशन के दौरान।
अब गलती किए आप कि गाभिन बकरी हमको चाहिए, अरे बकरी फार्म में आ रहे हो थोड़ा सब्र रखो, दो चार महीना अगर गाभिन नहीं भी है तो तीन महीना के बाद तो बच्चा देबे करेगी, क्रॉस होबे करेगी, एक ब्रीडर साथ में खरीदो। तो गाभिन बकरी दो से ढाई महीने का लिया जाता है। मान लीजिए उसके बावजूद भी अगर बकरी कोई कोई होती है जो रिटर्न आ जाती है, उसके लिए दस बकरी के साथ एक ब्रीडर रखिए, क्रॉस होगी बच्चा देगी, आपका जनसंख्या बढ़ेगा। तो कभी स्टार्ट करिए बड़ी बकरी से, मेरे समझ से। और फिर बाकी जो देखने वाले हैं वो ज़्यादा ही समझदार हैं, उनको जो समझ में आवेगा करेंगे।
अभी कौन कौन सा नस्ल इमाम साहब आपके पास है?
देखिए स्पेशल तो हम बरबरी ही रखते हैं, मगर यहाँ है कि अब बहुत सारे लोग को बड़ा कान वाला जानवर चाहिए, यानी सिरोही, अजमेरी, गुजरी, तो ज़्यादातर वो एक दो ही बिकता है हमसे। इस वजह से कि कोई भी फार्मिंग करने आते हैं तो हम उनको बोलते हैं भैया इस नस्ल से फार्मिंग नहीं। मान लीजिए हम जो है कर रहे हैं, हमको मालूम है कि सब ब्रीड अगर बड़ा हो जाएगा तो बिकना बड़ी मुश्किल हो जाएगा, तो हमरे चलते हज़ार पाँच सौ के लालच में किसी का पूरा पूंजी हम डुबा दें, तो मेरा भी पूंजी डुबाने के लिए कोई बैठा हुआ है। तो एक दो जो शौकिया आता है वो उसके लिए हम रखे हुए हैं। मान लीजिए कोई फार्म दस बकरी ले रहा है एक उठो वो भी ले लो भाई, और नहीं तो प्रॉपर हम उस नस्ल से स्टार्ट करने के लिए नहीं बोलते हैं।
टोटल अभी कितनी संख्या सर आपके पास है?
अभी हमारे पास सर है एक सौ बीस, सब मिला के, ब्रीडर, बोतू, बच्चा, बकरी, सिरोही और बरबरी सब मिला के।
सब मिला के। ब्रीडर तो अभी काफ़ी अग्रेसिव, जो भी ब्रीडर सभी आपके पास हैं, कितनी संख्या लगभग? काफ़ी अग्रेसिव ब्रीडर आपके पास है।
जी अभी मेरे पास बरबरी और सिरोही और मेवाती मिला करके पंद्रह ब्रीडर है।
अंत में इमाम साहब, बहुत सारे लोग आपको देख रहे हैं, बकरी पालन से संबंधित अपने अनुभव के आधार पर उन लोगों को एक मैसेज दे दीजिए।
देखिए बकरी फार्म ये बहुत ही अच्छा काम है, मेहनत का काम है। अगर आप सोच लीजिए कि अगर हम मेहनत इसमें नहीं कर सकते हैं तो मेरे भाई इसमें मत आइए। हाँ, अगर मेहनत है तो आपको अल्लाह ऊंचाई पर ले जाने के लिए थोड़ा वक्त नहीं लगेगा। और मुसलमानों के लिए तो ये सुन्नत काम है, चूँकि हमारे पैगंबर कर चुके हैं, तो इसमें घाटा होने का सवाल ही पैदा नहीं होता है। घाटा होगा हमारे गलती से होगा।
बहुत बहुत धन्यवाद सर, समय देने के लिए और जानकारी देने के लिए।
जी आपका भी शुक्रिया कि लोगों को अच्छी अच्छी बातें समझ में आए, शुक्रिया।
दोस्तों ये थे इमाम साहब, काफ़ी अच्छी जानकारी रखते हैं और काफ़ी अच्छी जानकारी देते भी हैं। दोस्तों आशा है ये वीडियो आप सबको काफ़ी पसंद आई होगी। फिर भी हो सकता है हमारे से कोई प्रश्न पूछने से रह गया हो या आपके अंदर कोई डाउट है तो कमेंट कीजिए। स्क्रीन पे इमाम साहब का नंबर आ रहा है, अगर किसी तरह का आपको बकरी पालन से संबंधित जानकारी चाहिए तो आप कॉल भी कर सकते हैं, इनसे आकर मिल भी सकते हैं। दोस्तों आशा है ये वीडियो आप सबको काफ़ी पसंद आई होगी, अगर पसंद आए तो एक लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.